Here I am going to solve question number 10 from exercise 8.3 chapter 8 comparing quantities. Let me read the question first. What rate gives rupees 280 as interest on a sum of rupees 56,000 in 2 years? ठीक है, सो हम सपोज के ऐसा करते हैं कि रुपीस जो 56,000 है, ठीक है, हमने कुछ टाइम के लिए दो साल के लिए टू इयर्स के लिए बैंक में डिपॉजिट कर दिए। तो टू इयर्स के बाद, दो साल के बाद हमें सपोज के पैसों की ज़रूरत पड़ेगी तो हम 56,000 तो हमें मिलेंगे बिकॉज ये हमारे रुपीज़ है, ठीक है, हमने डिपॉजिट किए थे। लेकिन बैंक हमें एक्स्ट्रा मनी देगी, रुपीज़ टू हंड्रेड एक्स्ट्रा रुपीज़ भी मिलेंगे, ठीक है, उसको बोलते हैं इंटरेस्ट। तो ये रुपीज़ में है, ये भी रुपीज़ में है, ये तो ईयर्स में, तो रेट जो होता है ना वो परसेंटेज में होता है आउट ऑफ हंड्रेड। तो ये अगर 56,000 में से 280 एक पार्ट है तो 100 में से कितना पार्ट होगा वो, ठीक है, we have to convert this into percentage form. तो हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट ढूंढना है जो कि परसेंटेज में आएगा। That also I will explain you in the end. First of all जो जो चीज़ यहाँ पे दी हुई है डाटा उसका हम लिस्ट बना देते हैं। ओके सी, तो हमें क्या क्या दिया हुआ है, प्रिंसिपल दिया हुआ है, दिस सम जो हमने डिपॉजिट किया उसको प्रिंसिपल अमाउंट बोलते हैं, जो हम बैंक में से, बैंक में डिपॉजिट करते हैं या तो एज अ लोन लेते हैं, जो मेन अमाउंट होता है उसको प्रिंसिपल बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म में पी लिखते हैं, is equal to rupees fifty six thousand I have written here. Then simple interest, interest कितना मिलेगा उस पर रुपीज़ टू हंड्रेड एटी, वो भी मैंने लिख दिया। एंड कितने टाइम के लिए हमने डिपॉजिट करना है, ठीक है, टू इयर्स। तो this is the information given here. ये आपको हमेशा लिस्ट बना देना है ताकि आगे सम करने में प्रॉब्लम ना हो। अब हमें ढूंढना क्या है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। We have to find out rate of interest, खाली रेट भी लिख सकते हो, उसको शॉर्ट फॉर्म में आर लिखते हैं। That is we don't know कितना परसेंटेज है वो हमें ढूंढना है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ढूंढने के लिए फॉर्मूला है, वो यहाँ पे मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ, ठीक है। That formula you have to learn also. Okay, so this is the formula. Rate R is equal to S I, मतलब simple interest multiplied with hundred upon P principal का है मल्टीप्लाइड विथ टी टाइम, ठीक है। अब देखिए ये फॉर्मूला कैसे बनाते हैं। सी, अगर आर यहाँ पे, अगर पी ढूंढना होगा प्रिंसिपल तो ये पी यहाँ पे आ जाएगा, आर यहाँ पे आ जाएगा, तो P is equal to S I into hundred upon R into T हो जाएगा। अब जब टी ढूंढना होगा टाइम, तो टाइम यहाँ पे आ जाएगा और रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। तो टी मतलब टाइम ढूंढना होगा तो भी यही फॉर्मूला होगा, time is equal to S I into hundred upon P into R, ठीक है। तो ये जो शिफ्ट होते रहेंगे, ये S I into hundred as numerator ही रहेगा, ठीक है। तो बार बार सभी फॉर्मूला लर्न करने की ज़रूरत नहीं, इसी में से आपको शिफ्ट करके लर्न कर लेना है। अब ये फॉर्मूला हमने क्यों लगाया, बिकॉज रेट ऑफ इंटरेस्ट ढूंढने को बोला है, what rate, okay, so we have to find out rate. अब ये जो जो चीज़ है वो इसमें से हम लिस्ट में से इसमें आ, इसको यहाँ पे इसके जगह पे हम पुट कर देंगे।
तो देखिए एस आई कितना था? 280, तो एस आई की जगह पे हमने 280 लिख दिया, मल्टीप्लाइड विथ 100 तो फॉर्मूला का था, ठीक है, अंडरस्टूड। ये 100 किसका है? परसेंटेज का है, ठीक है। देन अब आएगा 56000, that is principal, तो पी की जगह पे हमने 5600, 56,000 लिख दिया, and time is 2 year, तो instead of 2 I have written 2 year, मतलब टाइम की जगह पे 2 लिख दिया। अब हम कट आउट करेंगे तो देखिए ये ज़ीरो, ये दो ज़ीरो और ये दो ज़ीरो को कट कर देंगे, then this zero and this zero will be cut out. अब ट्वेंटी एट टू ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है, ट्वेंटी एट टू ज़ा fifty six. So our answer is, यहाँ पे मिल जाएगा हमें आंसर। देखिए ऊपर कुछ भी नहीं बचा है, मतलब कि 1 तो है ना, so we have to write 1 here and in the as a denominator क्या बचा है, टू टू ज़ा फोर बचा, अब कट नहीं होगा, ओके, आप यहाँ यहाँ कट नहीं कर सकते, ठीक है। अब ये ऊपर की वैल्यू तो रहेगी, अगर ये फोर अपॉन वन आता तो नीचे 4 की वैल्यू हम नहीं लिखते, लेकिन ऊपर का 1 अगर आता है तो हमें लिखना पड़ता है, लेकिन ऐसे परसेंटेज होते थोड़ी है कभी भी। सो हम डिवीजन करेंगे, 1 को डिवाइड करेंगे 4 से, ठीक है, रफ वर्क में। सो 1 को डिवाइड करेंगे 4 से तो क्या होगा, 4, पहले तो इधर से ही छोटा है, सो हम पॉइंट लगा देंगे तो इससे हमें एक डेसिमल सॉरी ज़ीरो मिलेगा डेसिमल पॉइंट का। 4 टू ज़ा क्या होता है, 4 टू ज़ा एट, टेन माइनस एट कितना होगा, 2। अभी एक और ज़ीरो मिलेगा, अब दूसरा पॉइंट नहीं लगाना है, एक बार पॉइंट लगाने से बाद में अगर यहाँ पे रिमाइंडर ये डिवाइजर से छोटा आता है तो एक ज़ीरो हम पुट कर सकते हैं। फोर फाइव ज़ा twenty, so division is over, minus कर देंगे ज़ीरो ज़ीरो। अब पॉइंट ज़ीरो फाइव नहीं लेते हम, खाली ज़ीरो आगे लगा देंगे, तो कितना परसेंटेज हो गया, zero point two five percentage, ठीक है। तो इसको क्वेश्चन के हिसाब से समझते हैं। 56,000 जो है उसका पार्ट है 280, ठीक है, उसमें से 280 कितना पार्ट है, अगर 100 में से 0.25 होता है उतना ही होता है, ठीक है। जैसे कि 56,000 इसमें कैसे लिखेंगे, 280 अपॉन 5600, तो इसमें कैसे आएगा, अ, 0.25 परसेंटेज अपॉन 100 आएगा। मैं आपको लिख के बताता हूँ यहाँ पे। देखिए ये रफ वर्क है, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये तो मैं जस्ट समझाने के लिए कह रहा हूँ। तो सी 56,000 जो है क्वेश्चन में दिया था, उसमें से हमें इंटरेस्ट कितना मिला, 280, ठीक है। तो 100 में से उसको कैसे काउंट करेंगे, 0.25 परसेंटेज, ठीक है। तो ये इसका पार्ट है, लाइक दिस वे, इसको इस तरह से कंपेयर कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं 56,000 में से 280 कितना छोटा है, बहुत छोटा है, तो 100 में से भी 0.25 मतलब कि 1 से भी छोटा परसेंटेज है, ठीक है। So this is the way of explanation. So हमारा क्वेश्चन नंबर 10 इज ओवर, लेकिन ये फाइनल स्टेटमेंट लिखना ना भूलिएगा, ओके।